So hi guys welcome to my new video. So आज हम जा रहे हैं ये दोराहा में, ठंड काफ़ी ज़्यादा है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ठंड पड़ रही है। सो आज हम जा रहे हैं जी दोराहा में मुग़ल सराय देखने के लिए। सो आइए जी चलते हैं और देखते हैं। ਤੇ ਆਓ ਜੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਗਲ ਸਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਤੇਲ ਪਵਾ ਲਈਏ ਪੰਪ ਤੇ, ਤੇਲ ਘੱਟ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਿੱਧੇ ਸੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਬਿਨਾਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਐਡਿਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ ਤੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ। सो ये है जी मुग़ल सराय दोराहा, इसका मेन गेट है ये। अगर आप लाइव अपनी आंखों से देखोगे तो पता लग जाएगा कि कितनी बड़ी बिल्डिंग है ये और बहुत अट्रैक्ट करती है। ये इसकी छत है जी ऊपर। सो वीडियो बनाने के लिए थोड़ी सी पाबंदी है यहाँ पे, इसलिए मेन गेट की नहीं बना सके। सो फॉग काफ़ी ज़्यादा पड़ी हुई है जी, तो थोड़ा दिक्कत आ रही है वीडियो बनाने में। इसकी छत पे चढ़ के आप इसके चारों ओर राउंड लगा सकते हैं। तो आइए दिखा देते हैं आपको थोड़ा बहुत। आप चल के जा सकते हैं जहाँ पे हम लोग इस टाइम में चल रहे हैं। इसके नीचे मुग़लों के रहने के लिए कमरे बने हुए हैं। ये टोटली ऑल ओवर जितनी भी बाउंड्री है सब साइड में ऐसे ही कमरे बने हुए हैं और हर कॉर्नर पे ऐसी सीढ़ियाँ दी गई हैं ऊपर चढ़ने के लिए। आप देखते हैं कि ऊपर चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ दी गई हुई हैं और ये कुछ इन्होंने रोशनदान दिए हैं अंदर रोशनी जाने के लिए। तो ये हर कॉर्नर पे बने हुए हैं इसके। ये कुछ इस पे फाइबर शीट लगाई गई है, ये तो शायद बाद में लगाई है किसी ने। सो ये इन्होंने बनाए हुए हैं जो इनके रक्षक या गनमैन आप समझ लो, उनके बैठने के लिए। सो दूर से किसी भी ख़तरे को जो महसूस कर सकें। ये वही रोशनदान बने हुए हैं जो। सो काफ़ी बढ़िया जगह है। ये रूम बने हुए हैं सामने और ये पार्किंग है। काफ़ी लंबा स्पेस एरिया है। सो घूम के देखते हैं ये सारे।
ਤਾਂ ਧੁੰਦ ਬਹੁਤ ਹੈ ਜੀ, ਵਿਊ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ।
तो आइए जी, यहाँ पे ये साइड में इसका बाहर से कॉर्नर दिखाते हैं आपको कि बाहर से बाउंड्री कैसे की हुई है इन्होंने। सो अगर मौका मिलता है दोराहा में आने का तो ज़रूर यहाँ पे आप घूम के जाइए। काफ़ी बढ़िया है और इतिहास देखने का मौका मिलता है आपको। सो ये साइड में जो गांव पड़ता है, इसमें इस साइड में पड़ रहा है साथ में ही बिल्कुल इसके। ये इसका बाउंड्री एरिया है बाहर से। और इस साइड, जिस साइड हम लोग जा रहे हैं उस साइड को ये एरिया है इसका। ये गुरुद्वारा साहब है छेवें पातशाह जी का। सो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। आप देखेंगे, घूमेंगे, काफ़ी अच्छा लगेगा आपको। सो जो भी मेरे भाई वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। सो जो मेरे भाई नए वीडियो पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। सो हमें भी मोटिवेशन मिलता है इन चीज़ों से। सो ये बनाया हुआ है जैसे ऊपर चढ़ के दूर से आप किसी खतरे। ਸੋ ਇਹ ਪਲਵਿੰਦਰ ਵੀਰ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੋ ਚੈਨਲ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਜੋਤ ਬਲੌਗ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਆ, ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਫਾਸਟ ਗਿਆਨ।
ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ।
ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਲਿੰਕ ਪਾ ਦਾਂਗੇ ਜੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਓਕੇ ਬਾਏ, ਮਿਲਦੇ ਆਂ ਜੀ। करते हैं। अ, ये इसका दूसरा गेट है जी सामने वाला। ये सीढ़ियाँ इसके नीचे से उतर रही हैं।
ਇਹ ਸੀੜੀਆਂ ਨੀਚੇ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੀ।
सो हम भी उतरेंगे जी। अ, कई जगह तो किलों में काफ़ी डरावना सा सीन हो जाता है। एक बार तो हर एक आदमी के मन में कुछ उल्टे सीधे ख्याल आने चालू हो जाते हैं। सो इमारतें पुरानी हैं ये आपको पता ही है। सो ये इसका नीचे का कॉर्नर है जो बंद किया हुआ है, शायद कोई सामान सुमान ज़रूरत का पड़ा होगा यहाँ पे। सो दिखा देते हैं आपको दूर से। ये गेट है जी इसका दूसरा, दो ही गेट होते हैं।
ਸੋ ਇਹ ਕਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੂਹ ਟਾਈਪ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਵਿੱਚ।
यहाँ पे एक कुआं कोई पुराने टाइम का दिखा हमें, ये भी दिखाते हैं आपको। सो आप देखेंगे कि ये मलबा वगैरह फेंक के थोड़ा बंद कर दिया गया है, ऐसे है।
ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖੂਹ ਹੋਣਾ ਜੀ, ਵੈਸੇ ਇਹ ਭਰ ਭਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਤੇ
सो यहाँ से इसकी दूसरी साइड में जो आप कह लो कि थोड़ा थोड़ा पार्ट इसका खड़ा है, बाकी ख़राब हो गया है।
ਉਹ ਕੁਛ ਪਾਰਟਸ ਇਹਦੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਖਰਾਬ ਹੋਏ ਨੇ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕਾਫੀ ਦੂਰ ਤੱਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ।
ये इनका कोई जैसे आप कह लो कि पूजा वगैरह करने का स्थान।
ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵਾਂਗੇ।
तो
ਬੈਟਰੀ ਦੀ
आप देखोगे, हैरान रह जाओगे आप बिल्डिंग को देख के कि इतनी बड़ी जगह पे आपने बनाई हुई है।
ਸੋ ਇਹ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਰੂਮ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰੂਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ।
ये आप कमरे देख लो सामने, ये कमरों की आप गिनती नहीं हो सकती।
ਇਹ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਆਂਟੀਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ।
आप ये कह लो कि जितनी दूर तक आपकी नज़र जाती है, रूम ही रूम है, पूरे कॉर्नर पे वहाँ तक।
ਤੇ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਉਹ ਇਹਦਾ ਮੇਨ ਗੇਟ ਆ ਜੀ। ਵੈਸੇ ਮੇਨ ਗੇਟ ਇਹਦਾ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੀ।
सो काफ़ी लंबा स्पेस एरिया है इसका और बहुत बढ़िया लगा देख के।
ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ
सो अगर आप यहाँ पे कई बार आते हैं या किसी साइड में नज़दीक आते हैं तो ज़रूर देख के जाएं जी।
ਇਹ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਵਿੱਚ ਪਾਰਕ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਹੈਲੀਪੈਡ ਵੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ।
ये जो इनका पूजा पाठ करने का स्थान है, ये आप देखेंगे। सो यहाँ पे एक नोटिस लगा हुआ है सामने कि कोई भी आदमी यहाँ पे जूता या चप्पल पहन के अंदर नहीं जा सकता। सो मैं भी रहने देता हूँ ये, मैं भी अंदर नहीं जाऊँगा।
ਨਾ ਨਾ ਬਾਹਰੋਂ ਬਣਾ।
सो थोड़ा बाहर से दिखा देता हूँ, वैसे भी वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाती है जी।
ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ।
सो।